आज के एपिसोड में आपको बताऊंगा ऐसा योगा जिससे आपकी स्किन बहुत ही ग्लोइंग और बहुत ही खुबसुरत दिखेगी आप अपने फ्रेंड फैमिली को बहुत ही जाजबन नजर दिखेंगे वो आपसे पूछेंगे कि आप क्या कर रहे हैं आप कौन सी क्लीन तो आप इसको फ्यू देज ही परफॉर्म करेंगे तो आपको इसके रिजल्ट आना शुरू होंगे तो मैं आपको इंकरीज करूँगा कि वीडियो को देखते हुए ही इस तरह मैं परफॉर्म करें और डिफिनेटल यहाव वेरी इंट्रस्टिंग रिजल्ट अगर आप मे इस प्लाट करें रहे थे ग्लोइंग स्केंड की कि मैं आपको बहुत ही अमेजिंग योगा बताने वाला हूँ जिसे आपकी फेस पे मेक्सिमम ब्लड सर्कूरेशन होगी जो स्पॉर्ट लेस्बी है आपकी ग्लोइंग स्केंड के लिए भी पांक स्केंड खिन केलिए से और मुह से घ्जेल किया लंबा गड़ा सांस लें इन्हेल किया और मुह से घ्जेल किया ठीक है इन्हेल किया एक्जेल किया वही नाइस आपने दूनों नॉस्टिल को क्लोज कर लेना इस तरीके से और मुह से इन्हेल करना है ठीक है मुझ से जब इनहेल कर लेंगे डन आपने पpsyäre मुझ को बन्ध करके मुझ को फुला ले ना है ठीक है वह और अटमाटिकली एक जो है भुबारेट की तरह आपको फूल जाये का उसके बाद आपने नीचे की तरफ मुझ कर ले नहे上सा क्पपर देना है और जितनी तो यह देर हो से कि आपने सास को होड़ करकर रखना है मैं आपको परफॉर्म करके दिखा रहा हूँ चेकर जी क्यूंकि इसके दुरान बोरना थोड़ा सा मुश्किल होगा तो हम 3 टामस करेंगे 3 तेमस आपसको मेरे साथ परफॉर्म करें मैं सास ले रहे हैं मुझसे वेडिनाइस वेडिनाइस दाट इंट्रस्टिंग ठीक है जी मैं आपको दुबारा रिपीट कर रहा हूँ आपने मुझ से सांस पूरा भरना है उसके बाद मुझ को फुला लेना है नाग बंद रहेंगी आपने फेस को नीचे के तरफ जुका कर रखने है तब तक जब तक आ तक तक आपने है तक रिक रखने है तक तक कर दो जबर भी और वपके चीक आप within a week that will be the reddish one ठीक है आपको चेरफ डेफिनिटली glow करेगा, सही है one more time, third time मेरे सथ करें आपने इसको कम असकम तीन दफा ज़रूर किया करना है, ठीक है, again inhale करें मुझ से, then नाको बंद के रो नीचे की दरफ जो है आप देखें very interesting, very आप बिल्किली सकुक करें और comment box में ज़रूर बताएगा अपने feedback के बारे में उसे वे दूसरा जो हमारा interesting yoga pose होते हैं, बहुत सारे yogis में भी इसको recommend करता हूँ वो है जी child pose ठीक है, all the way आपने forward जो है वो जाना होते है, आपकी face में बहुत अच्छी blood circulation होती है, मैं आप गर के दिखा तो ऐसे आप वजरासन में जिसे नमाज में अत्ताहियाद पर बैठते हैं, आप उसको बैठ गए, छीक है जी ऐसे बैठ गए आपने all the way, जो है न फॉरवड अपने हाँ जतने maximum आपके आगे जा रहे हैं किए आपने आगे की तरफ किए और उसके बाद आपने माथा जमीन पर लगा दे कोशिश की कि आपके हाथ जितने हो सकते हैं वो straight रहें और ठीक हो गड़ी और कंदे जमीन पर रहें नीचे की तरफ तो आपका एक चाइल पोल भी होगा और आपके चेहरे पर बड़ी ही नाइसली जो है वो ब्लड सर्कुलिशन रहेंगी लंग बेगेरे सांस ले नाक से इन्हेल करें मुझ से एक्जेल करते हैं अबाउट 30 सेकिंड तक इसी पूजिशन में रहें आप तो अपने कमर को बेलकुल आपको ब्लड सर्कुलिशन होगी यह फेस पर आपके प्रेसर होगा तो आप जो है अबाउट 30 सेकंड इसी पॉजिशन में रहें सेम आपने कमर को बिल्कुल धीला छोड़ना है बॉड़ी को बिल्कुल धीला छोड़ना है फेस पे माथे पे प्रेशर आने दे और लंबे गहरे सास लेते रहें लाक से इंहेल करते रहें और मुझे एक्जेल करते रहें और फि को बिल्कुल जो है वहापने गट बाउक्त to the normal position अपने एक नेक्स पोजिशन करनी है विच विच फीटी इंटरस्टिंग आपने करना है आपने ये स्ट्रेट इस तरह से खड़े हो जाना है एक यह आपने इस तरह से खड़े हो जाना है अपनी नीज के प्रशित लाइं श एडी से पकड़े और बिल्कुल ठीला पीछे की दर छोड़े और लंबे गहरे सांस ले यूविल हाव बेरी नाइस प्रेशर और ब्लेड सर्कूलेशन और यो फेस लंबे गहरे सांस ले नाकसे सांस लेते रहें मुझसे घ्जेल करें एक्जेल इन्हेल एक्जेल इन्हेल एक्जेल इन्हेल एक्जेल गेल्ष लोली आपने इस तरीके से अपनी पूजिशन को रिलीज करना है और आप अपने face पर जो है वो बहुत ही अच्छी blood circulation जो है वो देखेंगे which is actually required for the glowing skin and for the charming skin अचा उसके बाद आपने lastly क्या करना है अगेन हमने कोशिश करनी है कि हम वो poses करना है जिससे हमारे face पर अच्छी necessarily blood circulation ठीक है तो हम क्या करेंगे हम इस तरह से लेड़ जाएंगे done हमने क्या करना है जी हमने हाथ से pressure करके पोशिश करना है थोड़ा सा इस तरीके से हम इसको करके रखें हलासना करना चाहें पीछे पूरी टाले ले रहें वो भी उसके लिए face के लिए बहुत बहुत बेतर है अधरवा शोल्डर शोल्डर स्टेंड इस इंट्रस्टिंग आपने यह दो हाथ जहें वो हैपके करीब रखे एंड देन जो है आपने ओल दे वेस को फोवर्ड उपर की तरफ स्ट्रेडिक लाइन डिफाइन कर दीगे मैं थोड़ा से इसली कहा है अगर आप बिगिनर हैं तो हो सकता आप से शोल्डर स्टेंड इस तरह से ना हो तो आपने करना है आपने इस पूजिशन में रहना है छीक है जी कमर को आप सपोर्ट कर ले हाथ के साथ और लेग्स आपकी उपर होंगी आपका एक अच्छा नाइसली जो है वो फेस पे बलड सर्कुलर शरे और बिलकुछ स्लोली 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 आपने जो है वो गिट बाक तुजिन आप नीचे रहे और इस तरीके से आपने वापस आ जाना है और कुछ दिर आप शवासना में रहें बिलकुल स्ट्रेट लेड़ जाएं बिलकुल स्ट्रेट इस तरह से घ्यान मुदरा बना लें फेसिंग टूर्ड शीलिंग और बिलकुल धीला जिसन छोड़ दें नाक से इन्हेल करें मुझ से एक्जेल करें है पदी बिलकुल क्लरा ट्राइक्स सांधिarat पया के ऑने नागशोल सांधिक शारीकmalग और श्रेट शीलिंग इस तरीकर से बाता हूं तो आपने इस तरीकर से हुट आपने इस तरीकर से उठके बैठना है आपने मुझे जरूर कोमेंट बाक्स में बताना है कि आपको यह कैसी लिए और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और ये वीडियो अपने फ्रेंड फैमिली को भी जरूर शेयर करें क्योंकि हम में से हर बंदा चाहता कि उसकी स्केन अच्छी लगे हर बंदा खुबसूरत दिखना चाहता है और मैं आपको बताना चाहूंगा कुछ चीजों के बारे में कि आप खुदारा जो है जो स्टीरोइड की क्रीम हैं प्लीज उनको यूज़ना करें डाट इस वीरी वीरी हामफुल जीक है बहुत ज्यादा जो है बहुत ज़्यादा मूं को धोना साबून से ये फे प्रैस को दूटे तो इस तरह ही दोलेल को की इस तरह से ऊसेचियर्फों के चैनल धाल आठाइबゃ जो है इनको जड़ूर्कुल यूज़ं करना होता है जो साबून लेकि या फेस सोस्जाँ को लेकर तो हमने इन चीजों को ज़रूर प्रफॉर्म करने उसकर आथन योगास से भी खुबसूरत दिखेंगे मेरी बहुत सारी दौई आपके साथ हैं और आपकी दौई मुझे रिक्वाइड है अपना बहुत सारा ख्याल लगीएगा अपनी जिंदिगी को इंजॉय कीजेगा वीडियो देखें के बहुत शुक्रिया अला हाफिस